नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel online panchayat में। आज दोस्तों हम सीखने जा रहे हैं कि ई ग्राम स्वराज पोर्टल से किसी कार्य का पेमेंट वाउचर कैसे बनाया जाए। तो दोस्तों हम सबसे पहले ये देखते हैं कि अभी तक हमने नॉर्मली कैसे पेमेंट वाउचर बनाया था। हम सबसे पहले गए थे एडमिन लॉगिन पर और हमने एडमिन लॉगिन से पेमेंट वाउचर की प्रक्रिया सीखी थी। किस प्रकार से, जैसे मान लीजिए मैंने ये लॉगिन पर क्लिक किया, अब मैं लॉगिन करता हूँ एडमिन लॉगिन से। तो मैं एडमिन लॉगिन से लॉगिन कर रहा हूँ, ये लॉगिन, ये देखिए जैसे ही मैंने एडमिन लॉगिन से लॉगिन किया तो ये पेज मेरा सामने आ चुका है। अब देखिए दोस्तों अभी तक हम क्या करते थे, वाउचर ट्रांजैक्शन पे यहाँ जाते थे, ये वाउचर ट्रांजैक्शन में क्लिक करते थे, इसके बाद पेमेंट वाउचर पर क्लिक करते थे और क्या होता था, हम ऐड पर क्लिक करते थे। जैसे देखिए मैं क्लिक कर रहा हूँ ऐड पर, तो देखिए इस तरह से स्क्रीन आ जाती थी, क्रिएट पेमेंट वाउचर, इसमें हम लिखते थे नेचर ऑफ पेमेंट, तो इसमें जो भी लिखते थे एक्सपेंडिचर, अभी तक हमने एक्सपेंडिचर पर ही काम किया था, जैसे हमने एक्सपेंडिचर पर क्लिक किया। अब इसके बाद क्या होता था, यहाँ वर्क्स में आता था एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटी। अब ये देखिए यहाँ ये फिक्स है एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटी। अभी मैं आज इसका और एक आपको मेन पहलू दिखाने जाऊंगा जो हम अभी सीखने वाले हैं, इसलिए बहुत ध्यान से देखिएगा। तो अभी तक हम क्या करते थे, एडमिन लॉगिन से यहाँ जाते थे क्रिएट पेमेंट वाउचर पर, तो ये जैसे नेचर ऑफ पेमेंट में हमने एक्सपेंडिचर लिखा, वर्क्स में आया यहाँ केवल एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटी। अब इसमें क्या होता था दोस्तों, ये बहुत ध्यान रख लीजिएगा, अभी तक जो व्यवस्था है ई ग्राम स्वराज पोर्टल पर, इसके अनुसार आप बिल्कुल ध्यान रख लीजिएगा कि यहाँ जो एक्सपेंडिचर इनकर्ड अंडर है, तो यहाँ हम अदर रिसोर्सेज जो है इसके अंतर्गत केवल एक चीज स्कीम का पेमेंट कर सकते हैं। देखिएगा अभी आएगी अदर स्कीम्स के तहत हम केवल ओन रिसोर्सेज का पेमेंट कर सकते हैं। ओन रिसोर्सेज मतलब हमारी जो पंचायत में आय होती है, यदि टैक्स से होती है, कोई कर लगाते हैं हम नल टैक्स या कोई सा भी टैक्स लगा रहे हैं, सफाई टैक्स, तो ओन रिसोर्सेज के अंतर्गत ही इसमें पेमेंट हो पा रहा है। जो हम एडमिन लॉगिन से करेंगे उसमें उसमें वर्क्स में भी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटी ही आ रहा है और एक्सपेंडिचर इनकर्ड अंडर में अदर रिसोर्सेज में जैसे ही क्लिक कर रहे हैं तो स्कीम नेम में आ रहा है ओन रिसोर्सेज, तो केवल हम यहाँ ओन रिसोर्सेज का ही पेमेंट कर पाएंगे। इसके अंतर्गत एक चीज और ध्यान रख लीजिएगा कि इसके पहले लिखा हुआ है स्कीम्स, स्कीम्स पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हम आ, जो हमने अभी मेरे पुराने वीडियो में आपने देखा होगा कि हमने स्कीम्स कैसे मैप करी, तो हमने जो स्कीम्स मैप कर चुके हैं वो यहाँ पर शो होगी। ये देखिए मैंने जैसे ही क्लिक किया तो सारी स्कीम्स यहाँ शो होने लगी। ये मिड डे मील स्कीम, जितनी भी हमने स्कीम्स यहाँ मैप करी थी वो सभी स्कीम्स यहाँ दिखने लगी। तो दोस्तों ये एक ध्यान रख लीजिए कि हम एडमिन लॉगिन से जो भी यहाँ एडमिन लॉगिन से जो भी पेमेंट वाउचर बनाएँगे उसमें एक तो स्कीम्स का पूरा पेमेंट वाउचर बन जाएगा, जैसे यहाँ सारी स्कीम्स हैं, स्कीम्स के पेमेंट वाउचर बन जाएँगे, और अदर रिसोर्सेज के अंतर्गत यहाँ ओन रिसोर्सेज जो हमारे टैक्स की कमाई है या टैक्स से जो मिलता है या कर से जो भी मिल रहा है हमें, उससे ही यहाँ पेमेंट कर पाएँगे एडमिन लॉगिन से। अब हम समझते हैं आज कि किसी कार्य का, जैसे मान लीजिए CC रोड बना रहे हैं हम, या जो हमने एक्शन प्लान में जो जो कार्य लिए हैं, CC रोड हुई या नालियाँ हुई हमारे पंचायत के लिए, जो भी हम पंचायत भवन, आंगनबाड़ी भवन जो भी बनाना चाहते हैं, उसका पेमेंट कैसे करें। तो दोस्तों उसके पेमेंट के लिए हम क्या करेंगे, ये अब हम जाएँगे मेकर लॉगिन पर। ठीक है, अभी हम एडमिन लॉगिन पे थे, अब हम इससे लॉग आउट होते हैं और अब हम जाते हैं मेकर लॉगिन पर। ये देखिए मैं इससे लॉग आउट होता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो अब हम जा रहे हैं ई ग्राम स्वराज पोर्टल के मेकर लॉगिन से। ठीक है, ये देखिए दोस्तों, अब मैं मेकर लॉगिन से यहाँ लॉगिन हो चुका हूँ। तो ई ग्राम स्वराज पोर्टल पर अब मैं मेकर लॉगिन से, जैसे आप सभी को पता है हमारे पास तीन लॉगिन है, एडमिन लॉगिन, मेकर लॉगिन और चेकर लॉगिन। तो अभी सबसे पहले मैंने आपको बताया एडमिन लॉगिन से हम कैसे पेमेंट वाउचर बना सकते हैं, किन किन चीज़ों का बना सकते हैं। अब हम आ गए हैं मेकर लॉगिन पर। तो अब मेकर लॉगिन पे देखो दोस्तों, हम समझेंगे, हम इसमें जाएँगे यहाँ पर वाउचर ट्रांजेक्शन पर। ये मैं वाउचर ट्रांजेक्शन पर क्लिक कर रहा हूँ। जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ रिसिप्ट वाउचर और पेमेंट वाउचर आ गया। अब मैं पेमेंट वाउचर पर क्लिक कर रहा हूँ। ये देखिए मैंने क्लिक किया तो यहाँ तीन ऑप्शन आ रहे हैं, online payment voucher, मैनेज और व्यू पीएफएमएस स्टेटस। तो दोस्तों हम इसमें जैसे ही online payment voucher पर क्लिक करेंगे तो देखिए हमारे सामने स्क्रीन आ, आ जाएगी इस तरह से। देखिए हमारे सामने इस तरह से स्क्रीन आ चुकी है। यहाँ लिखा हुआ है क्रिएट क्रिएट पेमेंट वाउचर। ठीक है, अब ये हम मेकर लॉगिन से ई ग्राम स्वराज पोर्टल पर लॉगिन है। तो देखिए यहाँ हम पहला ऑप्शन आ रहा है नेचर ऑफ पेमेंट। अब यहाँ हम क्लिक कर देंगे इसे, एक्सपेंडिचर एक ही ऑप्शन आ रहा है। अब हमको क्लिक करना है एक्सपेंडिचर पर। ठीक है, यहाँ एक्सपेंडिचर दिख रहा है। अब हम नेचर ऑफ पेमेंट में आगे क्लिक करेंगे एक्सपेंडिचर। जैसे ही हमने एक्सपेंडिचर पर क्लिक किया, यहाँ आ गया वर्क्स। अब देखिए वर्क्स के आगे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ बाय डिफॉल्ट लिखा हुआ रहा है एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटी। अब देखिए मैं यहाँ जैसे ही क्लिक करूंगा तो आप देखिए यहाँ देख रहे होंगे ये वर्क कोड आ रहा है आगे और उसके सामने आ रहा है पशुओं के पानी पीने हेतु संरचना निर्माण। तो देखिए दोस्तों इस तरह से हम किसी भी कार्य को सेलेक्ट करके उसका पेमेंट कर सकते हैं। अब ये कार्य कब दिखेगा यहाँ पर? ये कार्य केवल तभी दिखेगा जब आपने, आप मेरा पुराना वीडियोस देख के, जिसमें मैंने सिखाया है कि टीएस कैसे बनाई जाती है, एएस कैसी बनाई जाती है, फिर आगे की जैसे ही प्रोसेस मैंने बताई है पूरी ईयर मार्क और प्रोसेस रिपोर्टिंग जितनी भी सारी चीज़ें बताई हैं वो सभी हम पूरी प्रक्रिया कर लेंगे। उसके बाद जब पूरा फंड एलोकेट हो जाएगा इस कार्य को, तब जाके यहाँ पर ये कार्य दिखेगा। तो आप इस, ये कार्य यहाँ कैसा दिख रहा है इसको देखने के लिए आप मेरे पुराने वीडियो जरूर देखें जिसमें मैंने T S, S, fund earmark और प्रोसेस रिपोर्टिंग के बारे में समझाया है। तो वो जब आप समझ आएंगे तो उसके बाद आप जैसे ही वो पूरी प्रोसेस करेंगे तो यहाँ पर आपको कार्य आपके दिखने लगेंगे। जैसे मैंने अभी एक कार्य के आपको समझाई थी तो यहाँ एक कार्य दिख रहा है। आप मान लीजिए पांच कार्य की यहाँ वो पूरी प्रोसेस कर देते हैं जो मैंने पुराने वीडियोस में दिखाई है, तो यहाँ पर आपके पूरा, पूरे कार्य देखेंगे। मतलब चार कार्य करें चार देखेंगे, दस करें तो दस कार्य पूरे देखेंगे। तो अब दोस्तों अभी तक क्या होता था हमारे EGRAMSWARAJ PORTAL, अभी तक हम क्या करते थे, कोई सा भी कार्य से हम पहले प्रिया सॉफ्टवेयर करते थे तो उसमें कार्य नहीं दिखता था। हम क्या करते थे, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटी के अंतर्गत ही पूरा पेमेंट कर देते थे। तो हमको याद रखने में भी दिक्कत होती थी कि यार हमने किस कार्य पे कितना खर्च किया है, हमें बाद में पता करने में दिक्कत होती है हमने कि इस कार्य पे कितना खर्च कर चुके हैं। तो अब दोस्तों हमें क्या करना है, केवल नेचर ऑफ एक्सपेंडिचर में, नेचर ऑफ पेमेंट में एक्सपेंडिचर पे क्लिक करना है, वर्क्स में इसमें जाके क्या करना है, जिस कार्य पे हमें पेमेंट करना है, ये जैसे मैंने ये क्लिक कर दिया पशुओं के पानी पीने हेतु संरचना निर्माण, इसके आगे वर्क कोड दिख रहा है और यहाँ वर्क का नाम दिख रहा है। अब इससे क्या होगा दोस्तों कि मैं जितने भी पेमेंट करूंगा इस पे मुझे पता रहेगा कि मैंने इस कार्य पे कितना पेमेंट किया है और मैं इस कार्य पे जितना फंड एलोकेट किया है उससे ज्यादा पेमेंट नहीं कर सकता, उससे कम ही पेमेंट कर सकता हूँ, ठीक है। और मुझे आगे भी मैं कभी देखूंगा मैंने किस कार्य पे कितना खर्च किया है तो मुझे पता रहेगा कि मैंने इस कार्य पे इतना खर्च किया है। इसलिए दोस्तों अब हम किसी कार्य का पेमेंट कैसे करेंगे, तो नेचर ऑफ पेमेंट पे आके एक्सपेंडिचर पर, फिर वर्क्स पे जाके हमारे जो भी वर्क सेलेक्ट करना है जिस पे हम जो कार्य कर रहे हैं इस समय उस पर क्लिक करना है। और फिर आगे हमें वही प्रोसेस है जो अभी तक हमने सीखी थी, जैसे अदर रिसोर्सेज पे हम गए और यहाँ क्लिक किया तो फोर्टीन फाइनेंस कमीशन आ गया। तो देखो दोस्तों अभी हमने उधर अदर रिसोर्स पे क्लिक किया था एडमिन पे, तो यहाँ ओन रिसोर्सेज ही आ रहा था। तो आपको यदि फोर्टीन फाइनेंस कमीशन से पेमेंट करना है तो आप मेकर लॉगिन से अदर रिसोर्सेज पे जाएंगे, फिर ये fourteen finance commission FFC select कर लेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ स्कीम में स्कीम्स नहीं दिखेंगी, ये स्कीम्स केवल एडमिन लॉगिन में ही दिख रही है। मतलब आपको यदि स्कीम से पेमेंट करना तो एडमिन लॉगिन से करेंगे और अदर रिसोर्सेज के अंतर्गत केवल ओन रिसोर्सेज पे करना है, अपने स्वयं की आय, पंचायत की आय से कर टैक्स या किसी पे हमने टैक्स लगाया उस चीजों से करना है तो एडमिन लॉगिन से करें। लेकिन यदि केवल फोर्टीन फाइनेंस कमीशन की पेमेंट करना है तो हम मेकर लॉगिन से हम लॉगिन करेंगे। अब ये अभी तक की व्यवस्था है, बाद की व्यवस्था जैसे ही कुछ अपडेट होगा तो मैं आपको बिल्कुल बताऊंगा, लेकिन अभी तक EGRAMSWARAJ PORTAL पर यही व्यवस्था है। तो यहाँ हमने मेकर लॉगिन से यहाँ अदर रिसोर्सेज पे क्लिक किया, इसका स्कीम नेम आई फोर्टीन फाइनेंस कमीशन, ये हमने क्लिक कर दिया। इसके बाद आपको पता ही है कि किस तरह से हमें प्रोसेस करना है। एक मैं नॉर्मली आपको सिंपली बता देता हूँ। जैसे हमने यहाँ ड्रॉप डाउन सर्च किया, हमें किसी को पेमेंट करना है या ब्रेसी ग्रांट आ गया, मेजर हेड आप कुछ भी ले सकते हैं जो आपको आ रहा है उस हिसाब से।
जो भी आपको आपके अंतर्गत जिस भी जैसे मान लीजिए ये बना रहे हैं आप रोड्स या ब्रिज बना रहे हैं, एक कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड्स ये या construction of village district road से एक सौ एक इस पर क्लिक कर दिया। मान लीजिए CC रोड ये बना रहे हैं आप तो ये वाले पे क्लिक कर दिया, इसमें यही आ गया जीरो छः कंस्ट्रक्शन या maintenance of road. Object head में आप यहाँ जैसे सामग्री ले रहे हैं तो वेजेस पे क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद अमाउंट कितना कर रहे हैं आप, तो आप अमाउंट यहाँ डाल सकते हैं। देखिए बहुत अच्छी चीज़ आ रही है, मैं आपको पूरा सिखा देता हूँ किस प्रकार करना है। अमाउंट मान लीजिए मैंने यहाँ लिखा चार हज़ार, ठीक है। अब आप देखेंगे, देखिए मैंने ड्रॉप डाउन सर्च से ये सेलेक्ट कर लिया, मेजर हेड सेलेक्ट कर लिया, माइनर हेड सेलेक्ट कर लिया, एफ एफ सी ये P F M S head select कर लिया, ऑब्जेक्ट हेड और अमाउंट सेलेक्ट कर लिया। अब दोस्तों ये देखिए यहाँ लिखा आ रहा है अवेलेबल बैलेंस आ रहा है आठ हज़ार, जो हमने इसके इसे फंड एलोकेट किया था। अब देखिए ये आ रहा है और जनरल के तहत किया था तो ये जनरल के तहत आ रहा है, एस सी एस टी में हमने जीरो किया था, यहाँ जीरो आ रहा है। अब देखिए एक्सपेंडिचर अमाउंट जनरल, अब हम जैसे जनरल में एलोकेट किया है तो इधर जनरल में ही खर्च कर पाएंगे। मान लीजिए जनरल में मैं अभी तीन हज़ार खर्च कर रहा हूँ, अब मान लीजिए चार हज़ार लिखा है तो मैं यहाँ चार हज़ार कर देता हूँ, ठीक है। यदि हमने अलग अलग दिया है बैलेंस, ये जनरल में अलग दिया है, एस सी में अलग, एस टी में अलग, तो हम ये चार हज़ार को इनमें बांट देंगे। मान लीजिए जनरल में तीन हज़ार करा, इधर इधर दो हज़ार करा, इधर एक हज़ार, एक हज़ार, ऐसा करके चार हज़ार कर देंगे। यहाँ केवल ये बता रहा है कि अवेलेबल बैलेंस कितना है जनरल में, तो ये आठ हज़ार है। अब हम अभी मान लो चार हज़ार का पेमेंट करना है तो हम ये चार हज़ार इसके अंदर पेमेंट कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते, आठ हज़ार से कम कर सकते हैं, चार हज़ार, आठ हज़ार से दस हज़ार नहीं कर सकते, ठीक है। तो जिसमें जो है पेमेंट जिस कैटेगरी में हम उसी में यहाँ पेमेंट करेंगे। अब देखिए यहाँ आ रहा है asset location detail, asset location name, पशुओं के पानी पीने हेतु संरक्षण निर्माण, एक्सपेंडिचर अमाउंट जनरल। अब चूंकि हमने जनरल में एलोकेट किया है तो हम यहाँ जनरल में ही लिखेंगे, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये आ चुका है हमारा जनरल। अब देखते हैं हम ये एक बार और लिखा हुआ आ रहा है तो हम एक बार और लिख देते हैं, यदि कंफर्मेशन के लिए आ रहा है तो हम एक बार और लिख देते हैं। ये हमने लिख दिया। अब हम सबमिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ लिखा आ रहा है total asset amount general should be equal to expenditure amount general. तो दोस्तों हम एक बार पूरा अमाउंट यहाँ डाल के देखते हैं, ऐसे amount in rupees eight thousand, पूरा ही अमाउंट जितना हमने इस पे एलोकेट किया वो डाल के देखते हैं। आप देखते हैं क्या दिखाता है ये, यहाँ भी एट थाउजेंड, यहाँ भी एट थाउजेंड। आप सबमिट करते हैं, देखो फिर आ रहा है total asset amount general should be equal to expenditure amount general. अब फिर हम आगे फिर से ट्राई करते हैं। तो देखिए दोस्तों मैं यहाँ क्लियर बताता हूँ यहाँ क्या करना है हमें, अभी क्यों एरर आ रही थी। देखिए हमने अमाउंट यहाँ तो डाल दिया चार हज़ार, अब हमें क्या करना है, ये जो दिख रहा है आपको यहाँ हमें क्या करना है, यहाँ हमने एट थाउज़ेंड अवेलेबल था, अब उसमें से हमने क्या करा, केवल अभी चार हज़ार खर्च करा है, तो यहाँ हम इसी में से आठ हज़ार में से कम ले सकते हैं अमाउंट, तो हमने मान लीजिए चार हज़ार ले लिया है ना, क्योंकि यहाँ भी चार हज़ार लिया है। अब हमें क्या करना है, पानी, पशुओं के पानी पीने हेतु संरचना निर्माण एक्सपेंडिचर अमाउंट जनरल, तो हमें यहाँ ही फिल करना है केवल, जैसे फोर थाउज़ेंड यहीं फिल, नीचे फिल नहीं करना है, यहाँ ब्लैंक रहने दीजिए जो है पहले से। तो यहाँ हमने चार हज़ार जैसे फिल कर दिया। अब हम सबमिट पर क्लिक करते हैं। ये देखिए सबमिट पे क्लिक किया तो यहाँ फिल हो गया अकाउंटेंट में, और यहाँ रुपए हमारे लिखे आ गए फोर थाउज़ेंड। अब रेफरेंस नंबर आप जो भी देना चाहते हैं, वर्क कोड लिखना चाहते हैं वो लिख दीजिए, बिल नंबर लिख दीजिए। इसके बाद क्या टोटल अमाउंट इन रुपीस हमारा फोर थाउज़ेंड। पर्टिकुलर्स लिख सकते हैं, ऐसे जो भी हम खरीदना चाह रहे हैं, जैसे CC रोड में हम मान लीजिए सीमेंट खरीदते हैं तो सीमेंट का लिख लेंगे आप, ठीक है। सीमेंट कितने बोरी आप लिख रहे हैं वो लिख, लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए पचास बोरी ले रहे हैं आप, तो पचास बैग्स या बोरी जो भी है वो लिख सकते हैं आप। इस तरह से पूरा पर्टिकुलर्स आप लिख सकते हैं। यहाँ आपको पता ही है कि हम किस तरह से करते हैं मोड ऑफ पेमेंट, हम वही पी एफ एम एस से करते हैं। डिटेल्स में हम किसी भी हमारा अकाउंट जो है पंचायत का उसको सेलेक्ट करते हैं, जैसे पंचायत का अकाउंट सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद होम पेड हमको पता ही कि किसे पेड करना है, चेक बॉक्स के अंतर्गत एजेंसी को करना है तो एजेंसी के अंतर्गत कितनी मान लीजिए ये है तो इसी को जैसे फोर थाउजेंड पेमेंट करना है तो इसी को दो को करना है, दो को भी ले सकते हैं। मान लीजिए इसको भी सेलेक्ट करना है, यहाँ एक ओनली वन हम अभी सेलेक्ट कर पा रहे थे, जैसे फोर थाउजेंड लिख दिया आपने और इसको यहाँ हम कर देंगे सबमिट, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, ये आपने एक पेमेंट वाउचर बना लिया है किसी कार्य पर, वर्क्स पर। ये आप बिल्कुल ध्यान रखिए किसी भी कार्य का हम कैसा यहाँ पेमेंट वाउचर बनाएंगे। इस पर कर लिया है। अब इसके बाद क्या आप सेव कर सकते हैं, फ्रीज कर सकते हैं। तो नॉर्मली हम फ्रीज ही कर देते हैं, यदि हमें पूरा कंफर्म है कि बिल्कुल सही बनाया तो हम फ्रीज पर क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों ये तो आपने सीख लिया किसी कार्य पर किस तरह से पेमेंट वाउचर बनाया जाए। मैं एक चीज़ और छोटी सी आपको बता देता हूँ कि आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि जो मेरी यूट्यूब चैनल है online panchayat इस तरह से दिखती है, यहाँ सब्सक्राइब बटन दिखती है, आपको सब्सक्राइब जरूर क्लिक करना है, क्योंकि आपको ये पता है कि ये पूर्णतः निःशुल्क है। सब्सक्राइब पर क्लिक करना और इससे ही आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों आज हमने सीखा कि किस तरह किसी कार्य पर, जैसे CC रोड हुआ, नाली हुआ, पंचायत भवन निर्माण हुआ या फिर आंगनबाड़ी भवन निर्माण हुआ, कोई किसी भी कार्य पर हम किस तरह से पेमेंट वाउचर को क्रिएट करें। तो ये दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताइएगा और आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरी चैनल और ज़्यादा से ज़्यादा करवाइए, जिससे आपको प्रत्येक नई वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी। धन्यवाद दोस्तों।